and welcome to my channel SK Helping Hand Tutorials Class 11 English Compulsory का Lesson No. 2 The Address इसके हम Multiple Choice Questions लिखेंगे जो आपको बहुत कम वीडियो में देखने को मिलेंगे पहला प्रेशन हम शिरू करते हैं After reading The Address How would you describe Mrs. Darling? Materialistic, Selfish, Opportunist All of the above तो हमें उसके character को बताना है यहाँ पे वो किस प्रकार की महीला थी Materialistic, यानि वस्तूओं से Moh, Maya, जिसमें अधिक हो Selfish थी, स्वार्थी थी Opportunist का अर्थ होता है अफसरवादी थी तो इसका उत्तर है D, All of the above यह तीनों ही थी और यदि लंबा answer आता है तो आप इन तीनों main points को याद रख सकते है और फिर इसको explain कर सकते है In total, how many times did the author visit the given address? जो address ती गई अर्थाथ 46 Marconi Street वहाँ पे जो लेखी का है वह कितनी बार गई थी? Twice, twice होता है दो बार Once, एक बार Thrice, तीन बार Never, कभी नहीं तो उत्तर है B उत्तर इसका A है यहाँ पे थोड़ा सा correction कर लेते हैं उत्तर इसका A हो जाएगा जो वह है दो बार गई थी आगे देखते हैं तीसरा प्रेशन The author had come to visit Mrs. Darling डश the war During the war Before the war After the war Not mentioned in the story तो इसका जो उत्तर है वो है C After the war अगला प्रेशन देखेंगे प्रेशन नम्बर चार At the end What does the author decide? अंत में लेखी का क्या निर्ने करती है? To forget the address वह यह निर्ने करती है वह address ही भूल जाएगी To visit next year again फिर से आएगी To remember the address forever हमेशा के लिए address को याद रखेगी None of the above इन में से कोई भी नहीं तो answer A है To forget the address पांचवा प्रेशन हम देखते हैं Why did the author leave Mrs. Jolling in a hurry? जब वह दूसरी पार जाती है उसके बाद वह बिना मिले ही वहाँ से चली जाती है क्यों? Because she was getting late for the train Because she no longer wanted to stay there वह वहाँ रहना नहीं चाहती थी और उसे गाड़ी के लिए भी लेट हो रही थी बोथ A and B यानि उप्रिक्त दोनों उत्तर None of the above इन में से कोई भी नहीं तो उत्तर है C उप्रिक्त दोनों उसकी गाड़ी भी छूटने वाली थी गाड़ी का समय हो रहा था और अब उसे वहाँ पे रुकने में कोई रुची नहीं रही थी प्रिशन संख्या छे According to the author When do we notice the things in the house? लिखेगा कि अनुसार हम घर में पड़ी वसों को कब देखते हैं? कब ध्यान जाता है उनकी तरफ हमारा? When they are out of our sight When they are used When they are shown all of the above जब हमारी नजर से दूर हो जाते हैं Used का अर्थ होता है प्रियोग मिलेना जब हम उन्हें प्रियोग मिल लेते हैं When they are shown जब हम उन्हें दिखाते हैं किसी और को दिखावा करते हैं तब all of the above का अर्थ है ये उप्रियोग सभी तो इसका जो उत्तर है वो है A When they are out of sight तो आप मान सकते हैं घर की मुर्गी डाल बराबर जिसे कहा जाता है कि घर पे वस्तू पड़ी है तो उसका कोई मोल नहीं होता जब नहीं होती तब वस्तू हमें चाही होती है यहां उसकी याद आती है Question 7 In what condition did the author find the living room? जो Mrs. Darling का living room था वो कैसा था? Tastelessly arranged Well arranged बहुत अच्छे से arranged था Empty था, खाली था Old fashion था बहुत पुराने तरीके का था तो इसका उत तरहे Tastelessly arranged बहुत बे सलीके से arranged किया गया था Question 8 I was in a room I knew and did not know What does author mean by this? इसका तातपरे क्या है लिखिका का? तो वो कहती है मैं उस कमरे में थी जिसे मैं जानती भी थी और नहीं भी जानती तो ऐसा क्यूं कहा उसने? She saw familiar things but in unfamiliar surroundings उसने जानी पिचानी चीजे देखी परन्तु वहां का माहूल वहां का वातावरन उसका जाना पिचाना नहीं था She saw unfamiliar things उसने अंजानी बस्तु में देखी but in familiar surroundings लेकिन वहां उस कम्रे को पातावरन को जानती थी She didn't recognize the things she saw चौथा option है She did not want to remember anything वहां कुछ भी याद नहीं रखना चाहती थी तो इसका अंसर है A She saw familiar things but in unfamiliar surroundings Question number 9 Unlike Mrs. Darling Her daughter was dashed towards the author rude, mature, hospitable, mean तो इसका उत्तर है C, hospitable यानि वहां उसके प्रती विनमृत थी और उसने उसका स्वागत भी किया था Question Sankhya 10 Why had the author come to visit Mrs. Darling? Author Mrs. Darling के पास क्यों आई थी? Because Mrs. Darling had belongings of author's mother उसकी मा का समान था उनके पास Because Mrs. Darling called her Mrs. Darling ने उनको बुलाया था Because she missed Mrs. Darling क्योंकि उसे Mrs. Darling की याद आ रही थी और वो मिलने चली गई None of the above, इन में से कोई भी नहीं तो उत्तर है एक क्योंकि उसकी मा का समान जो था वहां पर था प्रशन संख्या 11 How does the author describe Mrs. Darling When she saw her the first time during the war उसको जब प्रथम बार देखा था तो उन्होंने उसका वेवरंड कैसे दिया है A woman with a broad back जिसकी चोडी पीट थी Round back, goal पीट थी Straight back, सीधी पीट थी None of the above, तरहे ए उन्होंने का था Woman with a broad back और जिसकी चोडी चोडी पीट थी क्योंकि वह उसको बहुत कम समय के लिए देख पाई थी एक जहलक जिसको कहते है Mrs. Darling took the positions of the things on the pretence of pretence उता है बाहना करके ले लेना किसी से कोई चीज तो क्या बाहना किया था उसने using them, वह use करना चाहती थी sell them, sell करना चाहती थी keep them safe उसने Mrs. S. को कहा था कि वह हुने सुरक्षित रखेगी both A and B तो उत्तर है C, keep them safe उसने Mrs. S. जो कि लेखी का कि माताजी थी उसको कहा था कि हम तुमारा समान को सुरक्षित रखेंगे और यदि युद में तुमें कहीं जाना पड़ा तो तुम ये समान बाद में आकर के ले लेना I thought that no one had come back why does Mrs. Darlings say this मुझे लगा कोई भी वापस नहीं आएगा क्यों कहा उनने ऐसा because she was happy to see the protagonist protagonist होता है जो main actor, actress है कहानी की वो because she had been waiting for the protagonist for a long time because she thought everyone in the protagonist family were dead उसे लगा था उसके परिवार का जो है सभी लोग मर चुके है none of the above तो उत्तर है C question number 14 देखते है what was the address that the author's mother asked her to remember author की mother ने उसको कौन सा address याद रखने के लिए कहा था तो ये बहुत important है lesson का नाम भी यही है number 50 Marconi Street number 46 Baker Street number 54 Marconi Street number 46 Marconi Street तो हमें number भी धियान भी रखना है और street का नाम भी धियान भी रखना है number था 46 और street थी Marconi Street तो answer है D Mrs. Darling was dash of Mrs. S Mrs. S. जो की लेखक की माता जी है वो उनकी Mrs. Darling's क्या लगती थी a sister, बहन थी an old acquaintance, पुरानी जान पैचान की महिला थी an old friend, उनकी कोई पुरानी मित्र थी a relative, कोई संबंधी थी तो answer है B an old acquaintance, उनकी कोई जान पैचान वाली थी question number 16 the author remembered that the woolen table cloth had dash woolen table cloth पे क्या था, जो लिखी का कोई याद था an ink mark, a defect, a burn mark, none of the above तो उसके उपर एक burn mark जलने का निशान था जो कि उन्होंने तब ठीक नहीं किया था और अब भी वो वहीं था question number 17 according to the author when do we notice the things in the house हमारा ध्यान कब जाता है when they are out of our sight when they are used, when they are shown all of the above तो answer है A when they are out of sight चाहमारी नजरों से वो दूर होते है what was the silver that the author was once asked to clean by her mother तो silver क्या था jewelry थी, गहने, कटलेरी, बरतन, sculptures, मूर्तियां वगरे stones, पत्थर तो वह था कटलेरी, चांदी के चमच, काटे छुरी यह सब समान था how many times had the narrator seen Mrs. Drawling before visiting her narrator ने Mrs. Drawling को वहाँ पे आने से पहले, उसके घर पे आने से पहले कितनी बार देखा था once, twice, never, many times तो she had seen her only once और वो भी बहुत fleetingly देखा था every time she comes here, she takes something home who does a word she here refer to तो यह जो वाक्य है, every time she comes here, she takes something home यह Mrs. S. अर्थार्थ लेखी का की मा ने कही थी यह बात और उन्होंने ये she शब्द का प्रियोग Mrs. Drawling के ले किया था तो answer है B Mrs. Drawling was wearing this colored cardigan उन्होंने कौन से color का cardigan पहन रखा था हमें यह बताना है यहाँ पे तो उन्होंने जो है green, yellow, pink या white तो उन्होंने पहना वा था यहाँ पे थोड़ा सा spelling error हो गया है इसको ठीक कर देते हैं हम लोग पहले It is colored C-O-L-O आप यहाँ पे लिख सकते हैं Mrs. Darling was wearing this colored cardigan that is green, yellow, pink and white The answer is A. It was green colored The author came to know about Mrs. Darling Before the war, when she was a child, during the first half of the war, after the war तो उन्होंने During the first half of the war, जब वो घर में आई थी तो हमें यह भी ध्यान में रखना है कि वो घर काव आई थी During the first half of the war, वो घर पे आई थी और उन्होंने तभी Mrs. Darling के बारे में अपनी माताजी से जाना था What according to mother caused a crick in Darling's back Darling की back peach में दर्द कैसे हो गया था? लचक पड़ गए थी Silver cutlery जब वो ले जा रही थी हैना खुआ ले जा रही थी Large vases ले जा रही थी She fell down while carrying a suitcase वो गिर गए थी जब वो एक बड़ा भारी suitcase ले जा रही थी तो answer है large vases जब वो बड़े बड़े vases लेके जा रही थी तब वह उनकी पीट में crick हो गया था I had seen her only once fleetingly He of fleetingly means fleetingly का अर्थ आपको बताना है For a long time For a very short time For so many times From a whale यानि बहुत लंबे समय के लिए बहुत छोटे समय के लिए बहुत बार और गूंगट में से तो answer है B For a very short time अगला question देखते हैं The author's mother had asked her to help in washing clothes, polishing furniture, polishing silver cutlery taking things to darling's house तो उन्हें polishing silver cutlery के लिए कहा गया था Answer C What according to author was the easiest thing to forget Author के according सबसे सरल चीज क्या थी जैसे वे भूल जाना चाहती थी Her mother, माताजी को Silver cutlery, chandhi के chandhi, chammach, बरतन को Her love, अपने प्यार को The address 46, Marconi Street To answer D है वह इस address को ही भूल जाना चाहती थी Question number 26 Author's family had never used Hanukkah because Hanukkah जो था candle stand था जो की आप देख सकते हैं इस तरीके का बना हूँ होता है आपने बहुत पार देखा भी होगा कि बार शॉप्स वगरे पे लगा हूँ होता है यहाँ पे यह candle stand यहाँ पे candle लगा दी जाती है ठीक है? और वो जल रही होती है तो इसके ओपर यह चार यहाँ पाच इस तरीके से बने वे रहते हैं तो इन्होंने यह कभी प्रियोग क्यों नहीं किया था? वो उसे सुरक्षित रखना शाहते थे उन्हें वो मुश्किल लगता था जलाना टोट किया था उन्हें पता ही नहीं था इसे प्रियोग कैसे करना है तो इसका सही उत्तर है भी उन्हें यह प्रियोग करना ही कम सम मुश्किल लगता था किस ने खोला था? डॉलिंग की डॉटर ने, डॉलिंग के हस्बन ने डॉलिंग के बेटे ने यह darling खुद ने तो answer है darling की daughter ने उसकी 15 वर्ष यह जो बेटी थी 15 वर्ष उसकी ओमर हमें ध्यान रखने है she is 15 years old Who had told the address to the narrator narrator को address किसे ने बताई थी her friend, her grandmother, her mother, her father तो उसे यह address यह है उसकी माता जी her mother had told her How old was Mrs. Darling's daughter 10, 20, 16 या 15 तो she was 15 years old How did the author reconcile herself to the loss of her mother's precious belongings She thought she had no space for them in her small rented room उसे खुद को कैसे तसलिदी कि मुझे अब उस समान की आवशकता नहीं है तो मुखे दो बाती थी पहली बात तो यह है कि उसे लगा कि उसके वज़ोज़ कमरा जो है अब बहुत ही छूटा था उसके पास किराई के कमरे में वो रह रही थी उन्हें युद के दोरान में उसका घर वगरे सब खो चुकी थी वो तो वो सूची कि मेरे पास तो रखने की जगे नहीं है इसलिए में को क्या आवशकता है और वो उसकी माताजी से अब दूर हो चुके थे तो वो अपना महतो जो emotional values के लिए रखते थे पहले वो खो चुके थे इसलिए अब कोई लाब नहीं था C में option है both A and B none of the above तो answer है C both A and B ये दोनों ही कारण सही है आप दिखिए आपके ये जो पुस्तक है इसके जो बड़े वाले प्रेशन उतर आते हैं उनमें प्राय कर आपके यहां तो title से संबंदित आता है यां character से संबंदित प्रेशन पूछा जाता है तो आपके लिए ये दो प्रेशन बहुत important है What impression do you form of the narrator? Narrator यहां पे लेखी का यहां हमें जो घटना बता रही है वो तो narrator का character है Mrs. Darling का character भी बताया गया है तो आप पहले के वीडियो ज़रूर देखेगा यदि आपने नहीं देखे हैं और जो दूसरा प्रेशन है वो है हमारा comment on the significance of the title of the story, the address हमें address, the address का title यानि की जो लेखन का नाम है वो कितना उप्युक्त है उसकी उप्युक्तता पर, suitability पर हमें comment करना है तो हम पहला उत्तर देख लेते हैं What impression do you form of the narrator? The narrator leaves a very favorable impression on us about her emotional and intelligent qualities We find her an intelligent but devoted daughter She loves and respects her mother but does not approve her soft behavior उसका जो soft behavior है उसकी माताजी का उसको वो approve नहीं करती है क्योंकि उसे लगता था कि वो जो Mrs. Darling है वो उसे मुरक बना रही है और उसकी माताजी बहुती नरम स्वभाव रख रही है Mrs. Darling, she puts a pointed question which her mother thinks impolite और वह अपती माताजी से उसके लिए बहुत सारे सवाल पूछती है जो उसकी माताजी को लगता है कि वो थोड़ी सी rude हो रही है The narrator has a keen power of observation उसकी आसपास की observation की जो क्षमताए है वो अच्छी है She notices during her brief stay at home, various things are missing from the rooms She has a sharp power of judgment उसकी जो power of judgment है, लोगों को देखने का जो नजरिया है वो भी उसका बहुती सपष्ट है और बहुत सही है She once sizes up Mrs. Darling वो Mrs. Darling को पहचान जाती है कि उसके वास्तिविक परपस क्या है Her persistent efforts to remind Mrs. Darling of her own identity and the relations with her mother reveal her intermitable spirit और उसे हिलाना मुश्किल था, वो एक द्रिद निश्चे लड़की थी क्योंकि Mrs. Darling ने उसको पहली बार पहचानने से माना कर दिया फिर भी वो वहाँ पर गई और उसे पूरे प्रयास किये कि वो उसे पहचान ले She visits 46 Marconi Street twice to see, touch and remember her mother's belongings She is a realist, वहाँ वास्तविकता में विश्वास रखती है Who doesn't like to remain tagged to the past और वो आगे बढ़ जाना चाहती है जीवन में उसे यह पता है कि भूत काल में जो बीत गया वहाँ बदला नहीं जा सकता तो यह उसे वास्तविकता है, जीवन की उसे पता है Her resolution to forget the address Resolution माने दृतने शे जो उसने कर लिया था कि मुझे address को ही भूल जाना है And move on, move on मतलब आगे बढ़ जाना Shows her grit and forward looking nature She has a progressive personality, उसकी जो personality थी वो progressive थी यानि आगे से आगे बढ़ने वाली personality थी Title का देख लेता है, हम लोग title के तना अप्यूकता है The title of the story, the address is quite apt Apt का अर्थ होता है, suitable यानि की उच्छत है, उप्यूकत है It is the spring wheel of the action क्यों क्योंकि जो मुखे घटनाए है वो कहां से संबन्दित है, इसी address से संबन्दित है जहां पे Mrs. Darling रहती थी और वो लिखी का की मा को एक तरीके से मूरक बना के उनका बहुत सारा केमती समान वहाँ पे ले गई होती है In fact, the whole action centers around it कहानी जो है पूरी वही एर्द-गिर्द घूमती है The title is quite suggestive and occurs at the beginning और कहानी का जो title है वो कहानी के शुरू में ही आ जाता है Beginning में ही उसकी मां उसे बता देती है Middle and end of the story, middle में भी उसका जिकर आता है और कहानी के end में भी उसका जिकर आता है जब लेखी का ये कहती है कि मैं अब उस address को ही भूल जाओंगी तो पूरी उस कहानी में address का जिकर बार बार किया जाता है Marga Min ko focuses the reader's attention on it by the narrator's doubt whether she was mistaken पहली चीज़ जब पहली बार आता है तो जो लेखी का है Marga Min ko इस part की वह हमारा ध्यान आकरशित करती है कि जो narrator यानि की कहानी की जो मुख्य पात्र है उसे यह address सही से याद है या नहीं तो भार उसका प्रयास करती है इसके द्वारा हमें उस address की तरफ ध्यान ले जाया जाता है and her self-assurance that she had reached the correct address तो उसके लिए वो प्रयास करती है पहचानने के लिए sweater देखती है address देखती है बार बार चेक करती है the middle part of the story reveals how she came to know the address it was फिर कहनी का middle part हमें बताता है कि लिखी का को जो वकता है narrator है उसे address के बारे में कैसे पता चला तो उसे अपनी मा से पता चला था it was her mother who informed her about the place where Mrs. Darling lived and asked her to remember it और उसकी माने ना के बल address बता उसके ये भी खा कि उसे remember अठात याद रखना the story ends dramatically with the narrator's resolve to forget the address अब कहानी जो है वो अपने मा का समान देखना चाहती है लेना चाहती है परन्तु अंत में वह एक ऐसा निश्य करती है जो सब को आश्यरे में डाल देती है वह उस समान को भूल जाना चाहती है उस address को ही भूल जाना चाहती है the wheel comes full circle she had remembered the address for so many years इतने वर्ष बीतने के बाद भी उससे वह address पता थी and now since the belongings of her mother stored there have lost the usefulness she finds that forgetting this address would be quite easy क्योंकि वहाँ पर पढ़े सामान का अब उसकी मां से कोई link नहीं रह गया था और वो बहुत tastelessly रखे गए थे बेसलीके से रखे गए थे तो उससे लगता है कि अब मुझे इस सामान के बिलकुल भी आवशकता नहीं है she finds that forgetting this address would be quite easy और इसले इसको लगता है कि इस address को भूल जाना ही उसके लिए अच्छा होगा और बहुती सरल भी होगा बाकी सब चीजों को भूल जाने से तो यह जो उत्तर है यह आप लिख लेंगे अपनी copy में और इसको याद भी कर लेंगे क्योंकि यही दो तीन प्रशन जो है बड़े वाले वो बहुत important है इस part के तो उमीद है आपको वीडियो बहुत पसनाया वीडियो को like करने में कंजूसी मत कीजेगा और share जरू कीजेगा धन्यवाल